अब अगर हम मूल्य निर्धारण की बात करें तो जैसे कि पहले भी हमने देखा कि यहाँ मांग और पूर्ति की शक्तियाँ जब आपस में के वक्र जब आपस में एक दूसरे को काटते हैं तो वो उस बिंदु पर मूल्य निर्धारण होता है। आइए ग्राफ और रेखा चित्र के द्वारा इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
साधन के मूल्य निर्धारण के लिए जब हम ग्राफ का प्रयोग करेंगे तो उसके पहले हम जिस टेबल का निर्माण करेंगे उसमें साधन का मूल्य, उसकी मांग और पूर्ति दर्शाई जाएगी। इस तालिका में हम देखते हैं कि साधन का मूल्य जब दस रुपए है तो उसकी मांग 500 इकाई और पूर्ति 100 इकाई की है। जब साधन का मूल्य बीस रुपए होता है तो उसकी मांग 400 इकाई और पूर्ति 200 इकाई हो जाती है। साधन का मूल्य तीस रुपए होने पर पूर्ति 300 इकाई और साधन की मांग भी 300 इकाई की होती है। साधन का मूल्य चालीस रुपए होने पर साधन की मांग 200 इकाई और साधन की पूर्ति 400 इकाई की हो जाती है। साधन का मूल्य पचास रुपए होने पर साधन की मांग 100 इकाई और पूर्ति 500 इकाई की हो जाती है। अब इसके आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करेंगे तो हम देखेंगे कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर हम वस्तु की मांग को दर्शाते हैं, मांग और पूर्ति को, और रेखा ओ वाई अक्ष पर हम वस्तु के मूल्य को दर्शाते हैं। यहाँ पर हम टेबल के आधार पर सबसे पहले जब मांग वक्र का निर्धारण करेंगे तो हम देखेंगे कि जब साधन का मूल्य दस रुपए है तो साधन की मांग 500 इकाई, जब साधन का मूल्य बीस रुपए है तो साधन की मांग 400 इकाई, जब साधन का मूल्य दस रुपए है तो साधन की मांग 300 इकाई, जब साधन का मूल्य चालीस रुपए है तो साधन की मांग 200 इकाई, और जब साधन का मूल्य पचास रुपए हुआ तो साधन की मांग 100 इकाई की हो गई। इन प्राप्त बिंदुओं को हम एक वक्र के आधार पर यहाँ प्रदर्शित कर लेंगे, इसे हम बीडी वक्र का नाम देंगे और उसके बाद हम इसी के आधार पर पूर्ति वक्र भी बना लेंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब साधन का मूल्य दस रुपए है तो पूर्ति सौ इकाई, जब साधन का मूल्य बीस रुपए है तो पूर्ति दो सौ इकाई, जब साधन का मूल्य तीस रुपए है तो पूर्ति तीन सौ इकाई, जब साधन का मूल्य चालीस रुपए है तो पूर्ति चार सौ इकाई और जब साधन का मूल्य पचास रुपए है तो पूर्ति पाँच सौ इकाई। इन बिंदुओं को जोड़कर हम पूर्ति वक्र यानी एस एस वक्र का निर्माण कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो पूर्ति वक्र है वो एक दूसरे को ई बिंदु पर काटते हैं, तो ये वो संतुलन बिंदु होगा जहाँ पर साधन का मूल्य निर्धारित होगा। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हम कह सकते हैं कि ई बिंदु जो है वो उस समय बाजार में साधन का मूल्य होगा और जो मूल्य हम यहाँ पर दर्शाते हैं वो उस निश्चित समय में है ओ पी और यहाँ पर जो साधन की मांग है वो ओ क्यू के बराबर होगी। अब अगर हम अतिरिक्त मांग और अतिरिक्त पूर्ति की बात करें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि जब आ, साधन का मूल्य बीस रुपए था तो साधन की मांग 400 और पूर्ति जो थी वो 200 थी। तो यहाँ पर अतिरिक्त मांग की स्थिति जो है वो उत्पन्न होती है, जिसे हम बिंदु E3 और E4 से यहाँ पर दर्शा रहे हैं। अगली स्थिति में हम देखते हैं कि जब साधन की मांग 200 इकाई की थी तो वहाँ पर पूर्ति 400 इकाई की थी। तो ये जो स्थिति है ये साधन की अतिरिक्त पूर्ति को दर्शाता है, जिसे यहाँ पर हम बिंदु E2 और E1 और उसको मिलाने वाली एक रेखा से स्पष्ट कर रहे हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि एक संतुलित बिंदु निर्धारित होता है और इसके ऊपर एक अतिरिक्त पूर्ति की अवस्था और इसके नीचे हम एक अतिरिक्त मांग की अवस्था को प्राप्त करते हैं। लेकिन उस निश्चित समय में बाजार में साधन का मूल्य वही होगा जहाँ पर मांग और पूर्ति की रेखा आपस में एक दूसरे को काटते हैं या मांग और पूर्ति का संतुलन बराबर होता है, जो कि इस ग्राफ में हम देख रहे हैं ई बिंदु पर हमें संतुलन साम्य की स्थिति प्राप्त होती है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार साधन की कीमत निर्धारण में मांग और पूर्ति की शक्तियों का प्रयोग किया जाता है। अब अगर हम लगान की बात करें, जो कि एक प्रतिफल है साधन का, उत्पत्ति के साधन का, जिसे हम भूमि कहते हैं, तो लगान के निर्धारण में मांग और पूर्ति की जो शक्तियाँ हैं वो किस प्रकार प्रभावी होती हैं। लगान में मांग और पूर्ति की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि भूमि की जो उत्पादकता है उसके आधार पर हम देखते हैं कि उस वस्तु का लगान क्या निर्धारित किया जाए। और अच्छे से समझने के लिए आइए रॉबिन्सन की परिभाषा को देखते हैं।
श्रीमती जॉन रॉबिन्सन के अनुसार लगान के विचार का सार वह बचत है जो कि एक साधन की एक इकाई उस न्यूनतम मूल्य के ऊपर प्राप्त करती है जो कि साधन को अपना कार्य करते रहने के लिए आवश्यक है।
तो आपने देखा कि रॉबिन्सन ने ने भी यही माना है कि लगान जो है वो भूमि के अंदर जो शक्तियाँ हैं, उसकी जो उर्वरता है, उसकी जो उत्पादकता है, उन शक्तियों के प्रयोग के बदले लगान दिया जाना जरूरी है। यहाँ हम देखते हैं कि जो लगान के जो सिद्धांत है उनमें जो प्रमुख सिद्धांत है वो है आधुनिक लगान के का सिद्धांत। अगर हम आधुनिक लगान के सिद्धांत की बात करें तो आधुनिक लगान का सिद्धांत का जो आधार है कि जो जो साधनों की विशिष्टता है उसके आधार पर उन्हें लगान दिया जाना चाहिए। लगान के इस आधुनिक सिद्धांत का प्रतिपादन ऑस्ट्रियन अर्थशास्त्री वॉन बीजर ने किया था। तो लगान के इस आधुनिक सिद्धांत के साथ हम देखते हैं कि यहाँ पर इन्हें दो भागों में वर्गीकृत करके अध्ययन किया जाता है। पहला जो है वो है पूर्णता विशिष्ट साधन और दूसरा जो है वो है पूर्णता अविशिष्ट साधन। तो जब हम पूर्णता विशिष्ट साधन की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वो साधन जिनका प्रयोग केवल एक ही जगह किया जा सकता है, दूसरी जगह उसका प्रयोग किया ही नहीं जा सकता। तो यहाँ पर जब उसका प्रयोग दूसरी जगह हो ही नहीं सकता है तो यहाँ अवसर लागत की बात ही नहीं आती, और जब अवसर लागत की बात नहीं आती है तो फिर लगान की बात नहीं आती। दूसरा अविशिष्ट साधन, यानी ऐसे साधन जिनका कई जगह प्रयोग किया जा सकता है और उन्हें दोनों जगह जो है समान लागत जो है वो लगान के रूप में प्राप्त होती है, यानी उनको एक्चुअली यह कहा जाए तो दोनों के बीच जो अलग-अलग साधन जहां पर उनको नियोजित किया जाता है, जहां उनसे कार्य करवाया जा रहा है या कार्य लिया जा रहा है, दोनों की जो लागतें होती है वो परस्पर समान नहीं होती। वास्तव में लगान जो अवसर लागत और वास्तविक लागत के बीच का जो डिफरेंस है, जो बचत है, उसे हम लगान के रूप में प्रयोग करते हैं। लेकिन ऐसी बचत यहाँ पर कहीं दिखाई नहीं दे रही है या उत्पन्न नहीं हो रही है हम कह सकते हैं, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि लगान किसी प्रकार का बन ही नहीं रहा है। आइए ग्राफ के द्वारा इसे और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
लगान निर्धारण के लिए बनाए जाने वाले रेखा चित्र में हम देखेंगे कि रेखा OX अक्ष पर हम साधनों की इकाइयां और रेखा OY अक्ष पर हम साधन की कीमत को प्रदर्शित करेंगे। यहाँ पर हम देखते हैं कि पूरे रेखा चित्र में जो एस एस रेखा है वो पूर्ति रेखा है, सप्लाई रेखा है, और साधन की पूर्ति पूर्णता लोचदार से कम होने के कारण ये जो रेखा है वो नीचे से ऊपर की ओर बढ़ती हुई रेखा हमें प्राप्त हो रही है। इसके विपरीत हम देखते हैं कि मांग की जो रेखा है, डिमांड जो रेखा है, वो बाएं से दाएं नीचे की ओर झुकती हुई प्राप्त हो रही है, और ये दोनों जो रेखाएं हैं मांग की और पूर्ति की रेखा, वो एक दूसरे को आपस में P बिंदु पर काट रहे हैं। तो इस साम्य बिंदु पर साधन की कीमत पी एम या फिर ओ आर के बराबर निर्धारित होगी, या हम कह सकते हैं कि ओ आर कीमत पर वस्तु की जो मांग है वो, वो यहाँ पर ओ एम साधन की इकाइयों की बनी हुई है। पी एम कीमत पर साधन की मात्रा ओ एम प्रयोग में लाई जाएगी, यानी कि साधन की वर्तमान कीमत पी एम पर उसकी वास्तविक आय जो होगी वो O M into P M बराबर ओ आर पी एम के क्षेत्रफल के बराबर होगी। अब क्योंकि ओ एस साधन की न्यूनतम पूर्ति कीमत है तो इससे कम कीमत पर साधन की कोई भी इकाई कार्य नहीं करेगी, और साधन की न्यूनतम कीमत ओ एस तक अगर बढ़ा दी जाए तो बढ़ाने पर इसकी पूर्ति भी बढ़ जाएगी, यानी कि एस एस पूर्ति वक्र साधन का अवसर लागत वक्र है।
यहाँ पर ओ एम इकाइयों का उपयोग करने पर साधन की वर्तमान आय ओ आर पी एम के बराबर होगी, जबकि उसकी न्यूनतम पूर्ति ओ एस पी एम है। यानी कि हम यहाँ ये कह सकते हैं कि ओ एम साधन की इकाइयों के प्रयोग करने से वर्तमान आय माइनस अवसर लागत, यानी O R P M minus O S P M R S P के बराबर लागत प्राप्त होगी।
अब अगर हम लगान के सिद्धांतों की बात करें तो लगान के आधुनिक सिद्धांत की विशेषताएँ हम यहाँ पर देखेंगे। लगान के आधुनिक सिद्धांत की विशेषताओं में हम सबसे पहले ये हम कह सकते हैं कि ये उत्पत्ति के प्रत्येक साधनों को प्राप्त होता है। अगर हम लगान की बात करते हैं तो हम ये नहीं कह सकते कि भूमि की जो उत्पादकता है उसके बदले में उसे प्रतिफल लगान के रूप में प्राप्त हो रहा है। हमने देखा कि उत्पादन के जो साधन हैं उन सभी साधनों को उनके क्षमता के अनुसार लाभ कहीं ना कहीं प्रतिफल उनको प्रदान किया जाता है। बिल्कुल उसी प्रकार उत्पत्ति का एक साधन भूमि है और उसे भी उसका प्रतिफल लगान के स्वरूप में दिया जाता है। दूसरी हम इसकी विशेषता की बात करें तो हम देखते हैं कि वास्तव में लगान इसलिए दिया जाता है क्योंकि यह जो लगान है ये किसी साधन की जो वास्तविक लागत है और जो अवसर लागत है दोनों के बीच में डिफरेंस है और उस डिफरेंस की उत्पत्ति के कारण ही लगान जो है वो प्राप्त होता है। तीसरी अगर हम इसकी विशेष विशिष्टता की बात करें, इसकी विशेषता की बात करें तो हम देखते हैं कि वास्तव में ये विशिष्टता का प्रतिफल है, यानी कि भूमि के अंतर्गत कुछ, भूमि के अंदर कुछ विशिष्टता है, कुछ विशेषताएँ हैं, यानी वो उपजाऊ है, उसमें उत्पादकता है, उत्पत्ति का एक महत्वपूर्ण साधन है, बहुत सी विशेषताएँ हैं, इसलिए हम उसको लगान देते हैं। यानी उत्पत्ति के जितने भी साधन हैं सबको लगान उनकी विशेषताओं के कारण ही प्राप्त होता है। अगला हम यहाँ पर देखते हैं कि अगर कोई साधन अविशिष्ट है तो उसे लगान प्राप्त होता भी नहीं है, क्योंकि उसके अंदर कोई विशिष्टता, ऐसी कोई विशेष बात नहीं है जिसके लिए उसे लगान दिया जाए, तो यहाँ पर हम लगान शून्य भी मान सकते हैं। वैसे ही इसकी विशेषताओं में हम देखते हैं कि जहाँ पर पूर्ति लोचदार है, यानी जिस साधन की पूर्ति बहुत ज़्यादा है और मांग बहुत कम है, तो उस कंडीशन में कहीं ना कहीं लगान की जो उत्पत्ति होती है वो वहीं पे समाप्त हो जाती है, लगान उस पर दिया ही नहीं जाता है। तो ये कुछ विशेष विशिष्टताएं हैं, कुछ विशेषताएं हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि लगान उत्पादन के सभी साधनों के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण प्रतिफल है। अब अगर हम देखें श्रम की, तो हम देखते हैं कि श्रम का जो मूल्य निर्धारण है, यानी कि श्रमिकों को मजदूरी क्या दी जाए, तो जैसे अन्य साधनों की बातें देखा हमने, यहाँ पर भी हम जो श्रम का मूल्य है वो श्रम की मांग और पूर्ति की सापेक्षिक जो शक्तियाँ हैं उन्हीं के आधार पर हम तय करेंगे कि वास्तव में श्रम का मूल्य क्या होगा।
अब अगर हम श्रम के मूल्य की बात करते हैं तो यहाँ पर हम दो चीज़ें और देखते हैं, क्योंकि इसके पहले हमने देखा था कि श्रमिकों जो को जो उनके कार्य के बदले दिया जाता है श्रमिकों को, उसे हम कहते हैं मजदूरी। तो यहाँ हम ये कह सकते हैं कि श्रमिकों की जो मजदूरी की दर जब अधिक होती है तो उनकी जो मांग होती है वो कम होती है। यहाँ हम कंपेयर करेंगे श्रमिकों के मजदूरी की दर और श्रमिकों की मांग की, तो हम देखेंगे कि जब श्रमिकों की मजदूरी की दर अधिक होती है तो उनकी मांग कम होती है, श्रमिकों की मांग हम कम करते हैं, क्योंकि ज़्यादा कीमत पे, बढ़ी हुई कीमत पे हम किसी मजदूर को अपने व्यवसाय में नियोजित नहीं करना चाहते। इसके विपरीत अगर श्रमिकों की जो दर है मजदूरी की, अगर वो कम होगी तो वहाँ पर जो श्रमिकों की मांग होगी वो अधिक होगी। इस पूरी प्रक्रिया को आइए एक रेखा चित्र के द्वारा और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
श्रम की मांग के संबंध में जो नियम है वो यह कहता है कि मजदूरी के निम्न दर पर श्रम की मांग अधिक होती है और मजदूरी की ऊँची दर पर श्रम की मांग कम होती है। जब हम इसे एक रेखा चित्र के द्वारा दर्शाएँगे तो हम देखेंगे कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर हम श्रमिकों की मांग और रेखा ओ वाई अक्ष पर हम श्रमिकों के मजदूरी की दर को दर्शाते हैं। इसमें हम देख रहे हैं कि जब जब श्रमिकों की मजदूरी की दर ओ पी वन है तो यहाँ पर श्रमिकों की मांग कम है, यानी ओ क्यू के बराबर है। दूसरी अवस्था में अगर मजदूरी की दर कम हो जाती है, यानी कि घट कर ओ पी हो जाती है, तो हम यहाँ पे देखते हैं कि मजदूरों की जो मांग है, श्रम की जो मांग है, वो बढ़ जाती है, बढ़कर ओ क्यू वन तक चले जाती है। यहाँ पर जो डी डी वक्र दिख रहा है वो वास्तव में श्रम का मांग वक्र है, जो इन दोनों अवस्थाओं को ई वन और ई बिंदु पर दर्शाती है। यानी कि इस रेखा चित्र के आधार पर ये कहा जा सकता है कि मजदूरी की अधिक दर में श्रमिकों की मांग बहुत कम है और मजदूरी की कम दर पर श्रमिकों की मांग बहुत अधिक है।
तो आपने देखा कि जैसे कि श्रमिकों की मांग एक महत्वपूर्ण रोल अदा करती है कीमत निर्धारण में, वैसे ही श्रमिकों की पूर्ति की अगर हम बात करें तो पूर्ति के बारे में हम यह कह सकते हैं कि जिस प्रकार मजदूरी की दर अधिक होती है और श्रम, अगर मजदूरी की दर अधिक होती है तो श्रम की पूर्ति जो है वो भी अधिक होती है, और जब मजदूरी की दर कम हो जाती है तो श्रम की जो पूर्ति है वो भी कम हो जाती है। आइए इसे ग्राफ के द्वारा और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
श्रम की पूर्ति के नियम के अंतर्गत हम देखेंगे कि जब मजदूरी की दर अधिक होती है तो श्रम की पूर्ति भी उतनी ही अधिक होती है, लेकिन जब मजदूरी की दर कम होने लगती है तो श्रम की पूर्ति भी घट जाती है। इसे एक रेखा चित्र द्वारा स्पष्ट करने पर हम देखते हैं कि यहाँ रेखा ओ एक्स अक्ष पर श्रम की पूर्ति और रेखा ओ वाई अक्ष पर मजदूरी की दर दी गई है।
यहाँ हम देखते हैं कि जब मजदूरी की दर ओ आर है तो इस दिशा में श्रम की पूर्ति ओ क्यू है, लेकिन जब मजदूरी की दर घटकर ओ आर वन हो जाती है तो श्रम की पूर्ति भी घटकर ओ क्यू तक रह जाती है, जो इस नियम को दर्शाती है कि मजदूरी की दर अधिक होने पर श्रम की पूर्ति अधिक रहती है और मजदूरी की दर कम होने पर श्रम की पूर्ति घट जाती है। यहाँ हमें जो एक वक्र एस एस प्राप्त होता है वो यहाँ पर श्रमिकों की पूर्ति को दर्शाता है। इस प्रकार मजदूरी की दर के बढ़ने पर श्रम की पूर्ति बढ़ी और घटने पर श्रम की पूर्ति घट गई।
तो मांग और पूर्ति की प्रक्रिया किस प्रकार चलती है ये हमने देखा। अगर हम मूल्य निर्धारण की बात करें कि अब श्रमिकों का जो मूल्य है यानी कि उनकी मजदूरी का निर्धारण कैसे किया जाएगा, तो यहाँ पर भी हम अन्य साधनों की भांति देखते हैं कि जब श्रमिकों की मांग और श्रमिक, श्रमिकों की पूर्ति की जो शक्तियाँ हैं वो एक संतुलन बिंदु पर आ जाती हैं, तो वहाँ पर उस संतुलन बिंदु पर श्रमिकों के लिए मजदूरी का जो निर्धारण है वो किया जाता है। तो आइए ग्राफ के द्वारा देखते हैं कि किस प्रकार श्रमिकों के लिए संतुलन बिंदु का निर्धारण किया जाएगा।
मजदूरी का निर्धारण श्रमिकों के मांग और पूर्ति के पारस्परिक शक्तियों के द्वारा जब किया जाता है तो उसके लिए हम जिस तालिका और ग्राफ के आधार पर हम उसे प्रदर्शित करेंगे वो इस प्रकार होगी। यहाँ हम तालिका में देख रहे हैं कि दैनिक मजदूरी के आधार पर जब मजदूरी दो रुपए थी तो श्रमिकों की मांग सौ श्रमिकों की थी और पूर्ति बीस श्रमिकों की थी। जब मजदूरी बढ़कर चार रुपए हो गई तो श्रमिकों की मांग अस्सी श्रमिक हो गई और पूर्ति चालीस श्रमिक की रह गई। जब मजदूरी की दर बढ़कर छह रुपए हो गई तो श्रम की मांग साठ मजदूरों की और श्रम की पूर्ति भी साठ मजदूरों की रह गई। जब मजदूरी बढ़कर आठ रुपए हो गई तो श्रम की मांग चालीस रुपए और श्रम की पूर्ति अस्सी रुपए हो गई। जब मजदूरी बढ़कर दस रुपए हो गई तो श्रम की मांग बीस मजदूरों की हो गई और श्रम की पूर्ति सौ मजदूरों के बराबर हो गई। इस तालिका का अगर हम ध्यान से निरीक्षण करें तो हम देखते हैं कि जैसे जैसे मजदूरी बढ़ती जा रही है वैसे वैसे श्रमिकों की जो मांग है वो घटती जा रही है और क्योंकि श्रमिकों की मांग घट रही है इसलिए श्रम की पूर्ति बढ़ती जा रही है। इस टेबल के आधार पर जब हम ग्राफ का निर्धारण निर्माण करेंगे तो हम देखेंगे कि हम रेखा ओ एक्स अक्ष पर श्रमिकों की मांग और पूर्ति को अंकित करेंगे और रेखा ओ वाई अक्ष पर हम दैनिक मजदूरी को अंकित करेंगे। सबसे पहले हम दैनिक मजदूरी के आधार पर श्रम की मांग का ग्राफ तैयार करेंगे। इसके लिए हम देखते हैं कि जब दैनिक मजदूरी दो रुपए है तो श्रम की मांग सौ, और जब दैनिक मजदूरी चार रुपये हुई रुपए हुई तो श्रम की मांग अस्सी मजदूरों की, दैनिक मजदूरी छह होने पर श्रम की मांग साठ मजदूरों की, दैनिक मजदूरी आठ रुपए होने पर श्रम की मांग चालीस मजदूरों की और दैनिक मजदूरी दस रुपए होने पर श्रम की मांग बीस मजदूरों की देखी गई। इस बिंदु को अगर मिलाते हैं तो हमें डी डी वक्र प्राप्त होता है, जो बाएँ से दाएँ नीचे की ओर गिरता हुआ प्राप्त हो रहा है, जो कि ये बता रहा है कि जैसे जैसे मजदूरी बढ़ती गई वैसे वैसे श्रम की मांग घटती गई। दूसरी ओर जब हम मजदूरी का श्रम की पूर्ति के साथ संबंध देखते हैं तो हम जिस वक्र का निर्माण करेंगे उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जब मजदूरी दो रुपए थी तो श्रम की पूर्ति बीस मजदूरों की थी, मजदूरी चार रुपए होने पर श्रम की पूर्ति चालीस हो गई, मजदूरी छह रुपए होने पर श्रम की पूर्ति साठ हो गई, मजदूरी आठ रुपए होने पर श्रम की पूर्ति अस्सी हो गई और मजदूरी दस रुपए होने पर श्रम की पूर्ति सौ मजदूरों की रह गई। इस प्रकार जब हम पूर्ति वक्र का निर्माण करते हैं इन बिंदुओं को मिलाने पर तो हम देखते हैं कि बाएँ से दाएँ ऊपर की ओर उठती हुई ये रेखा हमें प्राप्त होती है, एस एस वक्र हमें प्राप्त होता है, जो दैनिक मजदूरी और श्रम की पूर्ति में विपरीत संबंध को दर्शाता है, यानी कि ये बताता है कि जैसे जैसे मजदूरी बढ़ती गई वैसे वैसे श्रम की पूर्ति भी बढ़ती गई। अब श्रमिकों की मांग से संबंधित ये जो रेखा एस एस और डी डी एक दूसरे को काटते हैं, जैसे कि हमने अभी तक देखा, वैसे ही यहाँ पर भी एक संतुलन बिंदु ई हमें प्राप्त होता है। ये वही बिंदु है जहाँ पर श्रम का मूल्य निर्धारण होगा, यानी कि यहाँ पर हम देखते हैं कि जब श्रमिकों, जब दैनिक मजदूरी छह रुपए है तो वहां पर श्रम की मांग भी साठ मजदूरों की है और पूर्ति भी साठ मजदूरों की है, यानी कि यहाँ पर ये जो छह रुपए होगा वहाँ वो बाजार का संतुलित मूल्य होगा मजदूरों के लिए। और अगर हम अतिरिक्त मांग और अतिरिक्त पूर्ति की बात करें तो पहली जो अवस्था है वहां हम देख रहे हैं कि जब दैनिक मजदूरी चार रुपए थी तो वहां पर श्रम की मांग अस्सी मजदूरों की थी, लेकिन पूर्ति जो है वो बीस मजदूरों की थी, तो यहाँ पर अतिरिक्त मांग की स्थिति उत्पन्न हो रही है, जिसे हम यहाँ पर आर वन are to बिंदु से प्रदर्शित कर रहे हैं। दूसरी ओर हम जब अतिरिक्त पूर्ति की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि जब मजदूरी आठ रुपए थी तो श्रम की मांग चालीस मजदूरों की थी और पूर्ति साठ मजदूरों की थी। ये श्रम की अतिरिक्त पूर्ति को दर्शा रहा है, जिसे हम बिंदु एस वन एस टू के द्वारा यहाँ पर प्रदर्शित कर रहे हैं।
अब हम बात करते हैं अगले साधन यानी कि साहसी की हमने बात की तो साहसी को लाभ जब प्राप्त होता है, लाभ की अगर हम बात करें तो इसकी गणना हम कैसे करेंगे।
तो हमने देखा कि उत्पत्ति के जो अन्य साधन हैं उनके लिए जो आ, हिस्सा है उनका और उनका जो प्रतिफल है वो किस प्रकार उन साधनों की मांग और पूर्ति पर निर्भर करता है और उनसे प्रभावित होता है। ठीक उसी तरह लाभ का निर्धारण भी मांग और पूर्ति की सापेक्षिक शक्तियों के द्वारा ही किया जाएगा। तो लाभ के बारे में हम यहाँ पर कह सकते हैं कि साहसी की जो मांग है वास्तव में उसकी सीमांत उत्पादकता पर निर्भर करती है। जिस साहसी की सीमांत उत्पादकता जितनी अधिक होगी उसकी मांग उतनी ही ज़्यादा होगी और अगर सीमांत उत्पादकता कम है तो मांग भी वहाँ पर कम हो जाएगी। तो यहाँ पर जब हम मूल्य का निर्धारण करते हैं कि लाभ का यानी कि लाभ का निर्धारण करते हैं तो किस प्रकार से हम मांग और पूर्ति की सापेक्षिक शक्तियों में संतुलन बिंदु स्थापित करके उनका निर्धारण करते हैं, आइए ग्राफ के द्वारा इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
लाभ निर्धारण में मांग एवं पूर्ति की शक्तियों के प्रयोग के लिए जब हम ग्राफ का निर्धारण करते हैं तो यहाँ हम रेखा ओ एक्स पर साहसियों की संख्या और रेखा ओ वाई पर लाभ की दर को अंकित करेंगे। यहाँ हम देखते हैं कि लाभ की दर ओ आर होने पर साहसियों की जो मांग है वो ओ क्यू है। यहाँ जब हम वक्र का निर्धारण करते हैं तो हमें एस एस वक्र और डी डी वक्र यहाँ पर प्राप्त हो रहा है, जो कि एक दूसरे को ई बिंदु पर काटता है। यानी हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ई एक साम्य बिंदु या फिर संतुलन बिंदु है और इसी साम्य या संतुलन बिंदु पर साहसियों की मांग और पूर्ति दोनों बराबर हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि ई ऐसा साम्य बिंदु है जहाँ पर उद्योग में ओ आर लाभ की दर निर्धारित की जाएगी।
अब आइए एक नज़र डालें खाद्यान्न उपलब्धता गिरावट सिद्धांत यानी एफ ए डी थ्योरी। मांग और पूर्ति के वक्रों के उपयोग के संबंध में इस थ्योरी का प्रतिपादन भारत के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता प्रोफेसर अमर्त्य सेन के द्वारा इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। इस सिद्धांत के प्रतिपादन के पीछे एक सोच यह रही कि जब भारत में किसी प्रकार की कोई प्राकृतिक आपदा, बाढ़, भूकंप, ऐसी कोई प्राकृतिक आपदा अगर आ जाती है तो उस समय जो प्रोडक्शन होता है वो सही नहीं हो पाता है, जो हमने अपेक्षा की होती है वैसे उत्पादन नहीं हो पाता है। तो एक ऐसी स्थिति निर्मित होती है जब पूर्ति जो होती है वो बहुत सीमित या बहुत कम हो जाती है, लेकिन क्योंकि जनसंख्या तो उतनी ही है तो पर्याप्त मात्रा में वस्तु की या खाद्यान्न के संबंध में इन सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया है, तो खाद्यान्न की मांग तो प्रॉपर वैसी ही बनी रहती है लेकिन पूर्ति वैसी नहीं हो पाती। अब यहाँ पर एक भुखमरी या गरीबी जैसी समस्या उत्पन्न हो जाती है। इस पूरी समस्याओं को अलग-अलग स्टेप में अलग-अलग स्तरों पर इन्होंने प्रतिपादित किया है। आइए ग्राफ के द्वारा इस पूरे सिद्धांत को और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
खाद्यान्न उपलब्धता के गिरावट सिद्धांत को समझाने के लिए यहाँ पर चार प्रकार के ग्राफ दिए गए हैं। यहाँ हम देखते हैं कि पहले जो तीन ग्राफ है, वहाँ पर तीन परिवार ए, बी और सी के लिए जो उनकी स्थिति है, भुखमरी की जो स्थिति है, उसकी ये व्याख्या करते हैं। इन तीनों ग्राफ के आधार पर जो चौथा ग्राफ बनाया गया है, वो इन तीनों ग्राफ को मिलाकर इस प्रकार बनाया गया है ताकि हम उसकी तुलना कर सकें। और इस चित्र में जब हम देखते हैं तो पहला जो परिवार है वो सबसे गरीब हमको यहाँ पर दिखाई देता है, उसकी जो उपलब्धता है वस्तु की वो सबसे कम है। दूसरी फैमिली बी फैमिली जो यहाँ पर हम देख रहे हैं उसकी जो उपलब्धता है वो ए से थोड़ी ज्यादा है, यानी कि इसने ए वन से बढ़कर ये बी टू बी वन तक आ गया है। तीसरी फैमिली अगर हम देखते हैं तो उसकी जो उपलब्धता है ए और बी दोनों से ज्यादा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इस चित्र में जो डी डी वक्र जो तीनों ही चित्र में दिखाई दे रहा है वो डी डी वक्र जो है वो बाजार मांग वक्र है। और यहाँ पर एस वन एम वन जो खाद्यान्न पूर्ति वक्र है उसको देखते हैं तो उसके साथ खाद्यान्न की जो कीमत है वो ओ पी वन पर निर्धारित होती है। ये जो ओ पी वन है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इस बिंदु पर ये तीनों ही परिवार खाद्यान्न खरीदने में सफल हो पाते हैं। यानी पूर्ति कम होने पर जब खाद्यान्न की कीमत बढ़कर ओ पी टू हो जाती है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि परिवार ए जो है वो खाद्यान्न नहीं खरीद पाता है, वो उपलब्धता से वंचित रह जाता है। और कीमत के और अधिक बढ़ जाने पर यानी कि ओ पी थ्री हो जाने पर तो ए और बी जो दोनों ही परिवार है वो भी नहीं खरीद पाते हैं, वो भी वंचित रह जाते हैं, तो भुखमरी की समस्या का वो सामना करते हैं।
तो आपने देखा कि किस प्रकार वस्तु के के लिए मांग और पूर्ति की शक्तियाँ जितनी प्रभावी होती हैं, ठीक उसी प्रकार उत्पादन के साधनों के कीमत के निर्धारण में भी मांग और पूर्ति की शक्तियाँ अलग-अलग प्रभावी होती हैं। ये बात अलग है कि उत्पादकता के आधार पर, या हम कह सकते हैं कि सीमांत उत्पादकता के आधार पर, विशिष्टता या अविशिष्टता के आधार पर, उत्पादकता या अनुत्पादकता के आधार पर ये जो लगान की जो कीमत होती है कहीं कम, कहीं ज़्यादा और कहीं शून्य हो सकती है। कुल मिलाकर जो उत्पादन के साधन है उनको, उनका जो प्रतिफल, उनका मूल्य है, कहीं ना कहीं उनको प्रदान करना ही होता है। और इस मूल्य को कैलकुलेट करने के लिए किस तरह से आ, कितना मूल्य उन उत्पादन के साधनों को प्रदान किया जाए, उसके लिए आ, इस अध्याय में हमने मांग और पूर्ति के साधनों की जिन शक्तियों का आ, अध्ययन किया, यानी कि किस प्रकार साधनों के मांग और पूर्ति की शक्तियां जो है वो किसी उत्पादन के साधन का जो प्रतिफल होता है उसके निर्धारण में प्रभावी होती है। ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है।